एमसीएन लाया है आपके लिए सीसीटीवी सर्विस। एचडी क्वालिटी में अपने घर एवं कार्यालय में सीसीटीवी कैमरा लगवाने के लिए आज ही संपर्क करें। एमसीएन चैनल आजाद चौक मुंगेर।
चेहल्लुम एवं श्री कृष्ण जन्माष्टमी पर्व को शांतिपूर्ण संपन्न कराने को लेकर शुक्रवार को संग्रहालय सभागार में ब्रीफिंग बैठक का आयोजन जिलाधिकारी अवनीश कुमार सिंह की अध्यक्षता में हुई। बैठक में दोनों पर्वों को शांतिपूर्ण तरीके से संपन्न कराने हेतु उपस्थित सभी पदाधिकारियों, दंडाधिकारियों को आवश्यक निर्देश दिए गए। इस अवसर पर पुलिस अधीक्षक सैयद इमरान मसूद, सदर अनुमंडल पदाधिकारी शैलेंद्र कुमार, सदर अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी राजेश कुमार सहित अन्य अधिकारी मौजूद थे। जिलाधिकारी ने उपस्थित सभी पदाधिकारियों एवं दंडाधिकारियों से स्पष्ट शब्दों में कहा कि पर्व का माह प्रारंभ हो गया है और 25 और 26 अगस्त को चेहल्लुम एवं श्री कृष्ण जन्माष्टमी एक साथ मनाया जा रहा है। इसे शांतिपूर्ण संपन्न कराने को लेकर जिला एवं पुलिस प्रशासन दोनों सक्रिय है और पूरी मुस्तैदी के साथ सभी पदाधिकारियों और दंडाधिकारियों को अपनी ड्यूटी निभानी है। उन्होंने कहा कि एक बात तो सभी गांठ बांध लें कि प्रत्येक सूचना का आदान प्रदान सभी पदाधिकारियों से नियमित करें और यदि किसी भी प्रकार की कोई संवेदनशील सूचना मिले तो उस पर तत्काल संज्ञान लेते हुए कार्रवाई करेंगे। चेहल्लुम के मौके पर मुस्लिम धर्मावलंबियों द्वारा अखाड़ा अथवा ताजिया निशान जुलूस भी निकाला जाएगा। प्रत्येक जुलूस का वीडियोग्राफी किया जाएगा, साथ ही ड्रोन कैमरे से भी पूरी जुलूस पीआर नजर रखी जाएगी। किसी भी उपद्रवी अथवा संदिग्ध तत्वों पर कड़ी निगरानी रखेंगे और उनकी गतिविधियों पर भी नजर बनाए रखें। जरा सी भी चूक समस्या उत्पन्न कर सकती है, इसलिए सभी सजग और पूरी मुस्तैदी के साथ ड्यूटी पर बने रहेंगे। कृष्ण जन्माष्टमी के मौके पर कई मंदिरों में भी पूजा पाठ को लेकर भीड़ रहती है और कई मंदिरों में सांस्कृतिक कार्यक्रमों का भी आयोजन किया जाता है। ऐसे में दोनों समुदाय के लोग आपस में सौहार्द बनाए रखें और किसी तरह की कोई गलत गतिविधि न हो इस पर भी ध्यान रखें, ताकि कोई संवेदनशील मामला न बने। उन्होंने कहा कि जिन भी पदाधिकारियों और दंडाधिकारियों की ड्यूटी जहां लगाई गई है वो उस स्थान पर तब तक बने रहेंगे जब तक कि ताजिया जुलूस का पहलाम न हो जाए। उन्होंने कहा कि उनके और पुलिस अधीक्षक के द्वारा भी सभी क्षेत्रों का भ्रमण किया जाएगा। इस दौरान जो भी पदाधिकारी अथवा दंडाधिकारी अपनी ड्यूटी पर तैनात नहीं रहेंगे उनके खिलाफ दंडात्मक कार्रवाई की जाएगी। सभी पदाधिकारियों और दंडाधिकारियों को निर्देशित किया गया कि निर्धारित समय से पहले ही अपनी अपनी ड्यूटी पर तैनात रहेंगे। पुलिस अधीक्षक ने कहा कि सभी थाना क्षेत्र में संवेदनशील और अति संवेदनशील क्षेत्रों को चिन्हित किया गया है, तो ऐसे क्षेत्रों में विशेष चौकसी की आवश्यकता है। सभी पदाधिकारियों और दंडाधिकारियों को चुस्त दुरुस्त होकर अपनी ड्यूटी निभानी है। क्यूआरटी की टीम लगातार सभी क्षेत्रों में भ्रमण करती रहेगी। टीम के सभी कर्मी बिना हेलमेट के वाहन नहीं चलाएंगे और किसी भी व्यक्ति से अभद्र व्यवहार नहीं करेंगे। सभी एसएचओ संबंधित क्षेत्र के अखाड़ा के सदस्यों से संपर्क स्थापित कर सभी सदस्यों की सूची भी साथ रखेंगे और प्रत्येक व्यक्ति पर नजर बनाए रखें।
अखाड़ा का लोकेशन भी सभी पदाधिकारी और दंडाधिकारी एक दूसरे से शेयर करेंगे, ताकि अखाड़े का लोकेशन मिलता रहे और ससमय उसका विसर्जन करा सके। अफवाहों पर भी ध्यान रखेंगे और सोशल मीडिया पर भी नजर बनाए रखें। किसी भी तरह की अफवाह को बिना जाने समझे तुल नहीं देंगे और इसकी जानकारी एसडीओ अथवा एसडीपीओ से शेयर करेंगे। उन्होंने कहा कि दोनों पर्वों को शांतिपूर्ण संपन्न कराना जिला एवं पुलिस प्रशासन के लिए चुनौती है, इसलिए आप सभी सजग होकर कार्य करेंगे।
विकास योजनाओं की समीक्षा बैठक गुरुवार को संग्रहालय सभागार में सचिव, कृषि सह परिवहन विभाग, बिहार सरकार सह प्रभारी सचिव, मुंगेर जिला संजय कुमार अग्रवाल की अध्यक्षता में संपन्न हुई। बैठक में ज़िले में संचालित विभिन्न योजनाओं पर बिंदुवार जानकारी लेते हुए उसमें अग्रेतर कार्रवाई का निर्देश दिया गया। इस अवसर पर जिलाधिकारी अवनीश कुमार सिंह, निदेशक उद्यान, कृषि विभाग, पुलिस अधीक्षक सैयद इमरान मसूद, नगर आयुक्त निखिल धनराज निपनीकर, उप विकास आयुक्त अजीत कुमार सिंह सहित अन्य उपस्थित थे। बाढ़ की समीक्षा में सचिव श्री अग्रवाल ने कहा कि बाढ़ का खतरा अभी टला नहीं है, इसलिए सभी अलर्ट मोड में रहें और गंगा के बढ़ते एवं घटते जलस्तर पर ध्यान रखें। एसडीआरएफ की टीम भी अलर्ट मोड में रहें। साथ ही जिन प्रखंडों में सूखे की स्थिति है, वहां सिंचाई की पर्याप्त व्यवस्था कर लें। कारी घाटी परियोजना की योजनाओं को भी उन्होंने जल्द पूर्ण करने का निर्देश दिया। उन्होंने कहा कि आज के क्षेत्र भ्रमण में कुछ ग्रामीणों द्वारा नलकूप नहीं मिलने की शिकायत की गई है, जो अत्यंत ही खेदजनक है। उन्होंने कहा कि निर्धारित लक्ष्य के अनुरूप अब तक जो नलकूप का अधिष्ठापन किया गया है, वह संतोषजनक नहीं है। शत प्रतिशत लक्ष्य प्राप्ति करें और सभी नलकूपों का ससमय अधिष्ठापन करें। कुआँ और तालाब के निर्माण के लक्ष्य पर भी उन्होंने असंतोष व्यक्त किया। कहा कि जो निर्धारित लक्ष्य है, उसके अनुरूप अब तक एक भी कुआँ का निर्माण नहीं होना आपकी कार्यशैली को बयां कर रहा है। लक्ष्य को ससमय पूर्ण करें, अन्यथा कार्रवाई निश्चित होगी। हर घर नल का जल योजना की समीक्षा में उन्होंने कहा कि आज के क्षेत्र भ्रमण में अधिकांश लोगों से यही सूचना मिली कि अब तक घरों में नल जल की आपूर्ति नहीं हो रही है। कई घरों में नल का कनेक्शन तो किया गया है, परंतु अब तक जलापूर्ति नहीं हो रही है। उन्होंने कहा कि अपने कर्तव्य में लापरवाही न बरतें और ईमानदारी पूर्वक काम करें, ताकि लोगों को पेयजल की आपूर्ति ससमय हो सके। जल्द ही माननीय मुख्यमंत्री द्वारा इसकी समीक्षा की जाएगी और यदि आपकी यही प्रगति रही तो आपके लिए समस्या उत्पन्न हो सकती है।